हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी आप अपने mobile Se Google account यानी email id delete करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पाते हैं? ऐसा क्यों? क्योंकि जब आप लैपटॉप में या डेस्कटॉप पे अगर लॉग आउट करना चाहते हैं तो वहाँ लॉग आउट का ऑप्शन रहता है, लेकिन जब आप अपने मोबाइल में डिलीट करना चाहेंगे या फिर लॉग आउट करना चाहेंगे तो वो ऑप्शन ही नहीं रहता है, यानी कि डिलीट करना पड़ता है। तो अगर आप डिलीट करना चाहेंगे तो जो आपका प्रोफाइल है उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ लॉग आउट का ऑप्शन नहीं है या ना डिलीट का। तो आपको क्या करना है डिलीट करने के लिए, तो सबसे जो नीचे ऑप्शन है manage account on this device, इस डिवाइस इस पर क्लिक कर देना है। चलिए क्लिक कर देते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो अकाउंट एंड सिंक्रोनाइज पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे नीचे जो गूगल लिखा हुआ है इस गूगल पे क्लिक करना है। चलिए क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस में जितने भी अकाउंट हैं वो यहाँ पे दिखेगा। जैसे कि यहाँ पे मल्टीपल अकाउंट है तो यहाँ पे दिख रहा है। तो आप अभी मुझे डिलीट करना है तो आपको क्या करना है, जो भी अकाउंट आपको डिलीट करना है उस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि सबसे ऊपर वाले अकाउंट मुझे डिलीट करना है तो इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि सबसे से नीचे आपको मोर ऑप्शन दिखेगा। वैसे यहाँ पे बहुत सारे टिक लगा हुआ ऑप्शन है तो इसको कुछ नहीं, आपको यहाँ नीचे आना है और इस मोर पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको एक है सिंक्रोनाइज now, synchronise करेंगे तब तो सिंक्रोनाइज हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे डिलीट करना है तो रिमूव अकाउंट पे क्लिक करना है, बस यही करना रहता है। अगर रिमूव पे अकाउंट करेंगे तो ये हट जाता है आपके मोबाइल से और वो एज ए डिलीट हो जाता है। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको पूछा जाता है कि आप डिलीट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं message, removing this account will delete all of its message, contact and other data from the phone, यानी जितने भी सिंक था email id से वो सारे डेटा डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको रिमूव अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही रिमूव अकाउंट पे क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो अकाउंट था फर्स्ट यहाँ पे वो डिलीट हो गया है। अब जो है सो मुझे अपने मेल आईडी में भी ये नहीं दिखेगा। तो आपको दिखा देते हैं बैक करके कि ये देखिए जो अकाउंट था एक मेरा डिलीट हो गया, अब वो नहीं है। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल में Google account यानी email id delete कर सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा वो ज़रूर बताएं कमेंट करके, और ये भी बताएं कि क्या आपका अकाउंट रिमूव हो गया क्या, वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।